Hello guys, I am Professor priyanka soni from SIRT Bhopal, Department of CSIT. तो अपन ने पहले पढ़ा था कि कंट्रोल स्टेटमेंट क्या होता है और कंट्रोल स्टेटमेंट में कितने सारे स्टेटमेंट्स पाइथन में अवेलेबल होते हैं। तो हमने पढ़ा था इफ़ स्टेटमेंट के बारे में। अब हम उसका एक प्रोग्राम बना करके देखेंगे। सो हम इफ़ स्टेटमेंट का एक प्रोग्राम बना करके देखते हैं। तो हम एक क्वेश्चन लिखते हैं प्रोग्रामिंग का, write a Python program to execute, sorry, to express a digit is a digit in a word. So, uh, हम स्टार्ट करते हैं। जैसा कि हमें पता है कि पाइथन में हमें कोई वेरिएबल डिफाइन नहीं करना पड़ता है, अपना डेटा टाइप, अ, को डिफाइन करने की बहुत ज़्यादा रिक्वायरमेंट नहीं होती है। सो हम अपनी कोडिंग स्टार्ट, अ, लिखना स्टार्ट करते हैं। हम एक वेरिएबल लेते हैं नम, उसमें हम अपनी वैल्यू स्टोर करते हैं वन। कंडीशन लगाते हैं if num is double equal to one. If यानी यदि नम एक के बराबर है देन प्रिंट वन। अब हमने वन को डबल कोट में इसलिए लिखा है क्योंकि वन हमने एक मैसेज प्रिंट किया है। मैसेज हमारा है स्ट्रिंग फॉर्मेट में, और जब भी हम स्ट्रिंग टाइप का कोई मैसेज लिखते हैं तो वो डबल कोट में होता है। इसका हमारा आउटपुट आएगा वन। सेकंड एक और प्रोग्राम हम लिख करके देखते हैं जो कि जनरली, अ, कई बार, अ, कैंपस के लिए भी बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। तो हमारा क्वेश्चन है write a Python program to test whether a number is even or odd. So हम इसके लिए स्टार्ट करेंगे। Uh, सबसे पहले इसमें हैज़ जो होता है वो कमेंट के लिए यूज़ करते हैं हम अपने पाइथन में। तो मैंने कमेंट करके लिख दिया कि प्रोग्राम किस चीज़ के लिए, तो हम लिख देंगे to know if a given number is given number is even or odd. Then हम अपना प्रोग्राम स्टार्ट करते हैं। X is equal to ten. Suppose हमने x is equal to ten लिया। अगर हम इसे यूज़र के थ्रू भी इनपुट कराना चाहें तो हम इसे ऐसा लिख सकते हैं, x is equal to int input enter any number. Then हम अपनी कंडीशन अप्लाई करते हैं, if x divided by 2 is double equal to 0, then इसे एग्जीक्यूट करते हैं। Then print number is even. अगर अब यहीं पे हम एल्स का भी यूज़ कर सकते हैं, जो हमारा दूसरा स्टेटमेंट है इफ़ के साथ एल्स का, तो एल्स लगाएंगे हम, एल्स अदरवाइज अगर हमारी ये कंडीशन रन हुई if x is divided by two और इक्वल और डबल इक्वल टू ज़ीरो, अगर हमारा जो वैल्यू है, जो यूज़र वैल्यू देगा वो दो से डिवाइड होने के बाद अगर वो ज़ीरो के बराबर आता है, मीन्स अगर वो पूरी तरीके से डिवाइड हो जाता है और रिमाइंडर कुछ भी नहीं बचता है, तो वो नंबर हमारा इवन नंबर होगा। अगर ऐसा ये स्टेटमेंट ट्रू नहीं हुआ तो फिर क्या प्रिंट होगा, else print number is odd. This is our coding for, uh, if else statement. Thank you.